उसके दादी बच्पन में होगे थी, वीवियानी के बद उसके घर्चा उड़िया तो उसे बड़ी चिंदर सवताने लगे थी, तो गाउं में अकाल भी पड़े हैं, लोक अंकाल हो गए, जो लाहे किया है, एकदम काम हो गए, उसने बाहर गाउं जाने की सोचा, और वहां ज कर उसने छोटे मोटे काम किया, और कुछ भाई से जोड़ लिया, फिर खबर आई कि गाउं का काल समात हो गया है, तो गाउं की और आपस गाउं वापस आ गया है, रास्ते में उसने एक जगे किनारे, उसे एक उटनी ने जराए, उटनी काफी बिमार दी, वह गर्बती दी उसने उटने पर दया गया और उसने अपने साथ लिया है, घर में उटने के ठीक चारा घास वगरा दिया, तो भाईर बूरी तरह स्वस्त हो गया, उसने एक अच्छी स्वस्त बच्चे को दर्म दिया, वह बच्चे उसके लिए बहुत भागसाली साविद, कुछ जीफ़ादी एक कलाकार गाउं के जिवेन पर चित्र बनाने उसी प्रचाहर में है, फैंटिंग के ब्रकति बनाने चिलाया के लिए प्रकति मुट्ट के बच्चे के दिम के बाल ले जाता है लगोग दो सब्था गाऊं में रहने के वाच चित्र बनाकर कलाकार चला गया इदर उठनी खूद दूप देने लगी जुलाव से बेचने लगा एक दिन वही कलाकार गाऊं लोटर जुलाव को कापी जारे पैसे दे गया क्योंकि कालाकार ने उन्स चिदिरों से बहुत परोस कार जीदे दे और उसकी चिद्र सब्सक्राइज बेक लेथे इसलिए उसने उतने जुला की मदद करने के लिए जुला को काभी चारे पैसे दे दिया जुला उस उट के बच्चे को अपना भागर कर सितारा मानने लगा कलाकार से मिली रासी से कुछ पैसे जने हुट के गले के एक सुन्द से घंटी करे दी और पैरन दी इस परकार जुलाए के दिन फिर गया वह अपने दुलन को भी एक दिन गौना करके लिया जुलाए के जुलाए के जिवन में जुलाए के दिल इसे इच्छा हुई कि जुलाए को धंद छोड़के उन्हा उटों के पारी इभन जाए उसकी पतनी में उसे पूरी तरह सहमात हो गई अब भाई भी गर्वती हो गई थी और अपने सुक के लिए उटने में उटके बच्चों की आवारी थी जुलाह ने कोच उट खरी लिए उनके उटों के बार चलना करा और जुलाह के पास उटों की बड़ी तोडी हासना में रहती ति उन्हें चern ने के लिए चोड़ दिया जाता था उट का बच्चच जो जवान होसे तो उसके साथ गंटी पे जाता जाता एक दिन गंटीधार कैंड तुम आप तुम से ढूर डूर को रहते हो गंपिसली गर्व से बोला तो मैं sono और मालिका भूला रहे हcue ला Pronunciation ओजिंग हो कर अपना मान भून नहीं कोना चाहता कि उसी चीद में बन मैं एक सहर रहता था सेर एक उजे अथर पच्चव का उंटों को देखता रहता था उसे एक उंटों और उंटों की अलग-अलग रहता नजर आया है जब सेर उसकिसी जानवर के चुन पर आक्रवा करता है तो किसी अलग तरक पड़े को ही चुनता है गंटी दारी की अवाज के कारण पर काम भी चरल हो गया बिना आको देके वह गंटी की अवाज पर घात लगा सकता था दूसरे दिन जब उंटों का दर चर कर लोट रहता तब गंटे दारी बाकि उंटों से 20 कदम पीछे चल रहता है सेर को घात लगाए बैठा ही था गंटी की अवाज में साना मगना का बाज दोड़ा और उसे मार कर जंगल में ले गया और खा गया गंटे तरी इस तरह गंटे गारी का एंकार उन्हें उसकी जीवन को समाथ कर दिया तो इस कानी से हमें प्रेह न मिलती है है कि सबसेस्रेशन जो सबसेस्रेशन को सबसेस्रेशन तो उसको यांग